हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? अभी थोड़ा सा मैं मैनेजमेंट अकाउंट के टॉपिक्स में बिजी था, सारा टेन ईयर रिकॉर्ड कर रहा था अभी मैं। अब COST अकाउंट की बात करते हैं। रेगुलर वालों का एग्जाम है अभी 24 को, तो उसके अकॉर्डिंग क्या-क्या पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ना चाहिए, वो सारा एक बार मैं सिलेबस आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। तो COST का पेपर जो है ना 24 को है, आज 21 है, 22, 23, मतलब 2 से 3 दिन है, 3 दिन है हमारे पास। उसके अकॉर्डिंगली क्या-क्या पढ़ना चाहिए, और उन बच्चों के लिए भी बोलूंगा जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा हुआ है। तो अगर हम सीधी-सीधी बात करें कि चैप्टर वाइज ही चल लेते हैं। सबसे पहला चैप्टर जो है, फर्स्ट चैप्टर है हमारा COST शीट। तो बहुत बच्चों का कहना है सर COST शीट हम नए फॉर्मेट से करें पुराने फॉर्मेट से। देखें सिंपल सी बात है, COST शीट के अंदर दो चीजें आ गए, न्यू फॉर्मेट या फिर ओल्ड फॉर्मेट। अगर क्वेश्चन में कहता है कि COST आपको कॉस्टिंग स्टैंडर्ड आपको फॉलो करना है, यानी जो हमारा न्यू स्टैंडर्ड है, बोला जाए as per the new cost accounting standard, cost accounting standard CAS के नाम से फॉलो करके बनाना है, तब तो न्यू कर लीजिएगा। अदरवाइज आप ओल्ड से कर सकते हैं और न्यू से आपकी इच्छा है। नोट देना पड़ेगा इसके अंदर कि हमने नए से किया है या फिर पुराने से किया है, इस बात का ध्यान रखिएगा। नंबर 2 चैप्टर आपका सबसे पहले COST शीट करना है। नंबर 2 आप कर लीजिए मटेरियल। सर मटेरियल चैप्टर करिए। मटेरियल में से क्या क्या आने के चांसेस है, इसके अंदर एक लीफो फीफो है, लीफो एंड फीफो वाला जो होता है हमारा, और एक है मैक्सिमम और मिनिमम। इसके अंदर ईओक्यू भी कवर हो जाएगा। ये दो टॉपिक्स हैं जो कि इसके अंदर कवर करना है। ईओक्यू भी इसी के अंदर ऑटोमेटिकली कवर हो जाता है। कुछ फॉर्मूलेज ऑलरेडी आपके कमेंट में डाल दिए हैं, फॉर्मूले का चार्ट मैं बना के आज नाइट तक पूरा अपडेट कर दूंगा जिसमें सारे फॉर्मूले कवर हो जाए, कुछ एक्स्ट्रा फॉर्मूले भी हैं। सर तीसरे नंबर पे आप चैप्टर उठाइए। सर कौन सा उठाना है, पहले नंबर पे ये, दूसरे पे ये, मैं आसान आसान बता रहा हूँ। तीसरे नंबर पे आप चैप्टर उठाइए कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। इसमें से क्वेश्चंस आने के चांसेस पूरे पूरे बनते हैं कि इसमें से एक क्वेश्चंस पूछा जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में सिंपल वाला कॉन्ट्रैक्ट करिए आप, मैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूं, जिसको कि आप पक्का करके जाएं, बाकी एक्स्ट्रा वाला भी पार्ट करके जाएंगे। सिंपल वाला, एस्टिमेटेड वाला भी मैंने करवाया हुआ है, एस्टिमेटेड वाला कॉन्ट्रैक्ट करवाया हुआ है, इसको नो नीड, बस एक बार रफली देख के जाना, बाकी मेन आपका ये है, ठीक है। आ जाते हैं फोर्थ पे, दैट इज आपका, आ जाते हैं हम इसके बाद कॉन्ट्रैक्ट के बाद हम आ जाते हैं आपका प्रोसेस।
सर प्रोसेस अकाउंट भी जरूर पूछा जाता है, इसके अंदर दो पार्ट है, एक इक्विवेलेंट वाला है, एक नॉर्मल है। तो नॉर्मल वाला आपका एग्जाम में आने का ज्यादा चांसेस है, इक्विवेलेंट वाला नहीं आने के चांसेस है। और मैं कहता हूं कि हर बार वैसे इक्विवेलेंट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, नॉर्मल अच्छे से करके जाइए और इसमें दोनों ही करके जाइए, लेकिन मुझे नहीं लगता, मुझे मेरा ओपिनियन नहीं लगता ही आएगा। सर एक चैप्टर ना मुझे इसके साथ COST शीट के बाद ना एक चैप्टर इंक्लूड करना है, मैं इसको तीन नंबर पे रखना चाहूंगा प्रैक्टिस में, और इसको चार नंबर पे और इसको पांच नंबर पे एक चैप्टर इंक्लूड करना है। मैं दो नंबर पे बोलूंगा आप single output, single output chapter करिए। ऑनर्स में तो सवाल पूछा जाता है, इसमें से भी आएगा पूरा क्वेश्चन। मैंने दो से तीन क्वेश्चंस कराए हैं पैटर्न वाइज, वो क्वेश्चन कर लीजिए, उसी पैटर्न पे आपका सारा सवाल पूछा जाता है लगभग लगभग COST शीट में से। तो ये सारे आपका प्रायोरिटी रखेंगे। सर नंबर छह पे कौन सा चैप्टर करना है? अब आप लेबर कर सकते हैं, लास्ट में लेबर करिए। इसके अंदर दो टॉपिक है, एक है टर्नओवर और एक है हमारा बोनस प्लान। तो सर बोनस प्लान के अंदर दो पर्सन इंपॉर्टेंट है, एक हेल्से, एक रोवन, ठीक है ना। रोवन और हेल्से इंपॉर्टेंट है, तो ये करिएगा। और इसके बाद जो हमारा टर्नओवर है इसको भी देख लीजिएगा। एक मैंने कुछ टफ टफ क्वेश्चंस भी कराए हुए हैं जिसे परसेंटेज से निकालते हैं, आपका सिंपल क्वेश्चन आएगा। इसके अंदर आपका जो एक रेट निकाला जाता है, कौन सा रेट है हमारा, जो एनुअल रेट निकालते हैं, इसमें सप्लीमेंट्री रेट निकालते हैं, वो भी आप जरूर देख के जाइएगा। पिछली बार भी आया था, इस बार भी आने के चांसेस हैं। सातवें नंबर पे करिए आप machine hour rate. Sir overhead को मैं दो पार्ट में बांटूंगा, एक मशीन आवर रेट तीन पार्ट में इनफैक्ट बांट के चलूंगा, ओवरहेड को तीन पार्ट में बांटूंगा, तो एक पार्ट मैं यहां बता रहा हूं मशीन आवर रेट। सर इसके अंदर आपके दो मशीन वाला आ सकता है, तीन मशीन वाला, मशीन आवर रेट सारा सिंपल है, आप उसको करिएगा। नंबर आठ पे आप करेंगे सर्विस COST, मैं सीक्वेंसिंग बता रहा हूं करने का। नंबर आठ पे करेंगे सर्विस COST, यानी सर जब आप करने बैठे ना तो ये दोनों एक साथ होना चाहिए सीक्वेंसिंग में, ताकि दोनों सिमिलर हैं, बड़े आसानी से हो जाएंगे। अब इनको इनको इंडिविजुअल कर सकते हो, कॉन्ट्रैक्ट और प्रोसेस एक साथ करो, लेबर इंडिविजुअली कर सकते हो, मशीन आवर सर्विस एक साथ करो, ठीक है ना। इसके बाद नौवे नंबर पे आ जाता है हमारा, नौवे नंबर पे आपको क्या करना है सर, आपको करना है ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन। इसके अंदर सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन जो परसेंटेज वाला सिखाया था, रिपीटेड मेथड सिखाया था, इक्वेशन मेथड, वो वाला सीखना है। तो इसके अंदर मेथड करके जाइए सर, पूछा जाएगा। और जो बता रखा है चार्ट ऑलरेडी सारा ओवरहेड के अंदर के कौन सा पॉइंट किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होगा उसके अंदर काफी इंपॉर्टेंट है। पंद्रह नंबर का सवाल पूछा जाना है इसमें से। नंबर दस पे ओवरहेड का ही पार्ट है एक ओवरहेड रेट।
इसके अंदर आपको ओवरहेड रेट करके जाने, डिफरेंट डिफरेंट रेट, बड़ा ही आसान सवाल था हर किसी के ऊपर। ओवरहेड लेबर है तो लेबर आवर, COST है तो परसेंटेज में रेट जो बताया था ये करके जाएंगे। सर ये सारा का सारा इंपॉर्टेंट है। और एक last chapter sir, cost reconciliation statement, CRS, cost reconciliation statement. अब देखिए ये चैप्टर मैंने ग्यारहवें नंबर पे रखा है। जिन बच्चे का ग्यारहवीं के अंदर या फिर कॉस्टिंग के अंदर बहुत परफेक्ट चल रहा है सब कुछ, तो जो रिवीजन मोड पे है तो वो पता है क्या, जो देखो अब दो तरीके के बच्चे हैं, एक तो भैया दो से तीन दिन में कुछ बता दो पास हो जाएंगे, एक रिवीजन। पहले मैं बात करूंगा रिवीजन मोड वाले के लिए, ध्यान से सुनिएगा। जो बच्चे रिवीजन मोड पे हैं उनके लिए मैं नंबरिंग थोड़ा सा अलग कर दूंगा, उसके अकॉर्डिंग करें। रिवीजन मोड के लिए ग्रीन है भाई साहब, पहले नंबर पे ये, दूसरे नंबर पे ये, तीसरे नंबर पे ये, रिवीजन मोड वालों के लिए। चौथे नंबर पे ये करना है उनको, पांचवें नंबर पे ये करना है उनको, छठे नंबर पे आप लिख लीजिएगा रजिस्टर में ये करना है, सातवें नंबर पे ये करना है। रिवीजन वाले, रिवीजन वाले इसको यहां भी शिफ्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। सातवें के बाद आपको आ, इन दोनों के अलावा आठवें नंबर पे ये करना है, सॉरी ये तो रिवीजन वाले हैं ना, आठवें नंबर पे ये, नौवें नंबर पे ये, और लास्ट में एक साथ कर लीजिए दसवें नंबर पे। सर टाइम कितना लगेगा देखिए, एक दो तीन, ये जो तीन चैप्टर है ना, तीन मैं लिख देता हूँ, एक दो तीन चार। पहले चार चैप्टर में जो रिवीजन वाले बच्चे हैं, जो चार मैंने पॉइंट्स बताए, इन चार पॉइंट को वन डे में खत्म करिए, यानी एक दो तीन और चार, जो चार नंबर हैं एक ही दिन में, फर्स्ट टू चार नंबर। और हमारे टोटल नंबर कितने डले हैं सर? टोटल नंबर डले हैं हमारे दस, ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर डले ना, ठीक है। दूसरा दिन यानी आज के डे में मेरे हिसाब से ये खत्म हो जाने चाहिए, इजी है जो रिवीजन बच्चे कर रहे हैं रेगुलर वाले। कॉरेस्पॉन्डेंस का बाद में मैं बताऊंगा, कॉरेस्पॉन्डेंस के हिसाब से लेके चलेंगे, ठीक है ना। अब आ जाते हैं दूसरा डे यानी बाईस तारीख। सर ये इक्कीस तारीख की बात चल रही थी, अब बाईस तारीख को आ जाइए। बाईस तारीख को आप कौन कौन सा चैप्टर करेंगे? नंबर पांच, जो हमारे पांच और छह और आप सात, पांच छह और सात जो मैंने चैप्टर लिखवाया है ये खत्म कर लेंगे कल बाईस तारीख को वन डे के अंदर, ठीक है ना, एक से लेकर चार। इसके बाद तेईस चौबीस को तो पेपर ही है, तेईस तारीख को बाकी का रिमेनिंग रिवाइज करके एक बार रिवाइज करिएगा। पढ़ने का क्या तरीका है, जो मैंने क्लास में कराए हुए हैं, कुछ टेन ईयर के क्वेश्चन है, कुछ वैसे भी है, इसको करिए और पास्ट ईयर का टेन ईयर का क्वेश्चंस करके जाइए प्रैक्टिकल वाला, और डेफिनेटली सॉल्व करके जाइए। थ्योरी वाला पार्ट मैंने पूरा का पूरा रिकॉर्ड करके डाला हुआ है, उससे बाहर थ्योरी नहीं आएगा। पीडीएफ भी डाला हुआ है, पीडीएफ उससे बाहर नहीं आएगा। किसी को दिक्कत है, थ्योरी मिल नहीं रहा, कुछ नहीं हो रहा, तो मैं आप कमेंट में चैट में डाल दीजिएगा। डाउट अभी तक बच्चों के कुछ के नहीं ले पाया था, तो उसके डाउट के अकॉर्डिंग अब डाउट होना चालू होगा। मैनेजमेंट का चल रहा था, अब आपके डाउट लेना चालू कर दूंगा मैं, ठीक है ना। चलिए सर, जो व्हाट्सएप पे रात को हम डाउट लेते हैं कि वन टू वन, उसके अकॉर्डिंगली मैं बात कर रहा हूं। अब मैं उन बच्चों की बात करूंगा सर जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा और वो कैसे पास हुए, जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा या फिर थोड़ा बहुत देखा था सर, नहीं पढ़ पाए पास।
मैं इस मैटर में नहीं पढ़ रहा कि आपने पढ़ा या नहीं पढ़ा। तो जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा वो कैसे करेंगे, तो बड़ी सिंपल सी बात है, उनके लिए मैं ब्लू मार्कर यूज कर लेता हूं। उनको क्या चैप्टर करना है सर, टिक मार्क लगा रहा हूं, ये करिए सबसे पहले, फिर ये करिए उसके बाद, फिर ये करिए उसके बाद, ये दोनों तीनों चीजें तीस नंबर का आएगा। उसके बाद जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा उनके लिए है ये, इसके बाद ये कर लीजिए एक और एक ये कर लीजिए, ठीक है। तो ये दोनों वो जिन्होंने नहीं पढ़ा ना उनके अंदर मैं देखता हूँ ना जो म, कुछ भी नहीं पढ़ा, सर मुझे बस बता दो टॉपिक, मैं पूरी रात नहीं जगूंगा, मैं पढ़ सकता हूँ, उनका कहना ही होता है। तो भाई पढ़ सकते हो तो फिर शुरू से पढ़ते तो आपको ये दिक्कत ही नहीं आती, मैं तो कहूंगा। लेकिन अब छोड़िए एनीवेज, एक दो तीन जो मैं कह रहा हूँ ये चैप्टर हो गया, और इन दोनों में से एक ये चैप्टर करके जाइए, ठीक है। इन दोनों में से ये वाला चीजें आप छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। इन दोनों में सी सी आर एस मेरे हिसाब से मुश्किल लगेगा, जिसको करना है वो कर सकता है ये चैप्टर, नहीं तो मुश्किल लगता है ज्यादातर बच्चों को, है आसान ये। इन दोनों में से कोई एक चैप्टर चूज करके आप कर सकते हैं सर, और मैं कहूंगा दोनों कर ले तो बेटर है, लेकिन पॉसिबल नहीं है तो आप, मैं कहूंगा कि मशीन आवर रेट सबसे लास्ट में उठाइएगा इन, इन चैप्टर को, क्योंकि ये सारे आसान है, आसान आसान हो जाएंगे। तो वो कितनी एफिशिएंसी से करते हैं, जो एप्लीकेशन वाले बच्चे हैं स्टार लगा रखा है सिर्फ उस वीडियो पे फोकस कर लीजिए। यूट्यूब वाले जो बच्चे हैं जो यूट्यूब पे करते हैं उन्होंने पहले से मेरे हिसाब से रिवीजन कर रखा हो, वो फटाफट कर लीजिए। मैं सभी के फॉर्मूले जो टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर डाल दूंगा, आज रात तक मैं डाल दूंगा सभी के फॉर्मूले, और एप्लीकेशन के अंदर भी अपलोड कर दूंगा। जो यूट्यूब वाले बच्चे हैं वो भी कर सकते हैं और दूसरे वाले बच्चे वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो बस ये था हमारा COST का रेगुलर वालों के लिए। होपफुली आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा, और इसी स्ट्रेटेजी से बिल्कुल स्पीड में करिए, रुकना नहीं है, कम टाइम बचा हुआ है, स्पीडली करिए और इसे खत्म करिए। तो ठीक है सर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एसओएल का भी एग्जाम नहीं है तो एसओएल के लिए बाद में बात करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और इसी तरीके से हम COST का सारा काम करेंगे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।